Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question 14। The curved surface area of a cylinder is 1320 centimeter square and its base has diameter 21 centimeter. Find the volume of the cylinder. तो वॉल्यूम निकालने के लिए देखिए, जब भी वॉल्यूम पूछता है ना सिलेंडर का, इसका मतलब क्या आपको समझ जाइए, पाई आर स्क्वायर एच, यही फॉर्मूला होता है। इसमें आपको रेडियस निकालना पड़ता है और हाइट निकालनी पड़ती है। तो रेडियस निकालने के लिए डायमीटर दे दिया यहाँ पर, बेस का क्या है, डायमीटर है 21 सेंटीमीटर, तो हम निकालेंगे radius, radius of the cylinder, radius of the base of the cylinder, radius of the base of the cylinder. ये जो होगा वो डायमीटर का आधा होगा, तो डायमीटर अपान टू, डायमीटर आपका कितना है 21 सेंटीमीटर, तो 21 अपान टू हो जाएगा यहाँ पे, ये हो जाएगा 21 अपान टू, क्या हो जाएगा सेंटीमीटर। ओके, अच्छा, तो हमारा रेडियस निकल गया। रेडियस निकलने के बाद अब जो है यहाँ पर जो हाइट निकालनी पड़ेगी आपको, तो हाइट निकालने के लिए कर्व्ड Surface Area जो दिया हुआ है इसका यूज करिए। तो दिया हुआ है since curved surface area, curved surface area is equal to 1320 centimetre square, और ये फॉर्मूला क्या होता है, 2 pi R H equal to 1320। यहाँ पर जो है अब हमें आर की वैल्यू पता है, रेडियस अभी फाइंड किया यहाँ पर, तो रख दीजिए टू इंटू ये हो जाएगा twenty two by seven into radius आपका twenty one upon two into height H, H ही आपको फाइंड करना है। अब यहाँ देखिए टू वन जा टू और ये टू वन जा टू कैंसिल हो जाएगा, सेवन वन जा सेवन और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो केवल बचा यहाँ पर ट्वेंटी टू और थ्री। तो हम दोनों को ट्रांसपोज कर देंगे तो एच बराबर निकल जाएगा। एच बराबर निकलेगा कितना, one thousand three hundred twenty divided by twenty two into three, twenty two into three, ठीक है। अब यहाँ पर कैंसिल आउट करेंगे न्यूमरेटर में या डिनोमिनेटर में, तो थ्री वन जा थ्री और यहाँ पर हो जाएगा थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन बचा ट्वेल्व हो जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फिर से जीरो हो गया। अब यहाँ पर इलेवन से कट जाएगा, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, फोर्टी हो गया, टू वन जा टू और ये टू जा ट्वेंटी, मीन्स आ जाएगा twenty centimetre. Twenty centimetre is the height. Okay, तो हाइट हमने फाइंड कर लिया और रेडियस फाइंड कर लिया, तो हमें वॉल्यूम निकालना में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो वॉल्यूम निकाल लेते हैं, volume of the cylinder, Cylinder का जो वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है वो होता है, वो कितना होता है, पाई आर स्क्वायर एच। पाई की वैल्यू है ट्वेंटी टू बाई सेवन, क्योंकि कुछ नहीं दिया है तो पाई की वैल्यू क्या होगी, ट्वेंटी टू बाई सेवन ही होगी, into R square, R square मतलब कि ट्वेंटी वन अपॉन टू का whole square into H, H means twenty twenty. अब यहाँ सॉल्व कर लेते हैं, twenty two by seven into twenty one upon two करेंगे, ट्वेंटी वन अपान टू करेंगे, फिर से यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी, सेवन से कटेगा सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, और टू से ये कटेगा तो मिलेगा इलेवन, और टू वन जा टू, और ये कटेगा तो मिलेगा टेन। अब जो बचा हुआ है वो बचा है इलेवन थ्री ट्वेंटी वन और टेन, ठीक है। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, क्या मिलेगा, देखिए इलेवन थ्री जा मिलेगा ट्वेंटी थर्टी थ्री, और ये जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे टेन से तो ये इतना हो जाएगा इंटू ट्वेंटी वन। अब जो है हमें थर्टी थ्री में मल्टीप्लाई करना है ट्वेंटी वन से, थ्री वन जा थ्री, ऐसे मल्टीप्लाई करिए पहले, थ्री वन जा थ्री हो जाएगा तो मतलब थ्री, और ऐसे मल्टीप्लाई करिए तो थ्री वन थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, सिक्स और थ्री नाइन, फिर यहाँ हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, तो इसका आ जाएगा answer six thousand nine six hundred ninety three. ये जीरो यहाँ पर पुट कर देंगे तो हो जाएगा six thousand nine hundred thirty centimetre cube, क्योंकि सब जो है सेंटीमीटर में है। तो इसका वॉल्यूम आ गया six thousand nine hundred thirty centimetre cube and that's the answer. तो आपको जब भी वॉल्यूम निकालना हो आप तुरंत सोचिए कि कैसे रेडियस निकालूंगा या निकालूंगी, राइट, और कैसे हाइट निकालूंगा या निकालूंगी। Okay, thank you so much for watching, bye.